नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ iQOO Z5 mobile है आपके पास, सेवन है या कोई और मॉडल है, तो इस टाइप से जो screenshot आता है ना, ये आप कैसे ले सकते हैं। ऐसे थ्री फिंगर से screenshot, लॉन्ग screenshot, काफ़ी सारे screenshot होते हैं यहाँ पे। तो इसको लेने के लिए आप क्या करेंगे कि जो सेटिंग है, सेटिंग ओपन करेंगे और यहाँ पे आपको जाना है शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, और यहाँ पे आपको एस कैप्चर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और ये ऑप्शन आपका ऑन होना चाहिए। और इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे स्क्रीन रिकॉर्डिंग का जो सेटिंग है वो देखने को मिल जाएगा, लेकिन स्क्रीन रिकॉर्डिंग की वीडियो अलग से बना के इसको आप छोड़ देंगे। ये वाला ऑप्शन आपका ऑन होना चाहिए और ये वाला ऑप्शन ऑन होना चाहिए, तभी आपका थ्री फिंगर से screenshot आएगा। अब लॉन्ग screenshot लेना है तो लॉन्ग screenshot आपका वहाँ पे वर्क करता है जहाँ पे आपके पेजेस जो हैं स्क्रॉल होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे मुझे अगर लॉन्ग screenshot लेना है तो मैं यहाँ पे ऐसे screenshot लूँगी और यहाँ पे लॉन्ग screenshot पे क्लिक करूँगी तो ये जो पेज है वो स्क्रॉल होगा अपने आप धीरे धीरे। जहाँ पे आपको स्टॉप करना है तो यहाँ पे आप सेव पे क्लिक कर देंगे तो लॉन्ग screenshot आ जाएगा आपका। आप इस पर क्लिक करके देख सकते हैं और शेयर, एडिट, डिलीट सब कुछ कर सकते हैं। और यहाँ पे गैलरी में अगर मैं दिखा देती हूँ तो गैलरी में मैं एल्बम पे चली जाऊँगी तो आप देख सकते हैं ये आपका लॉन्ग screenshot है, इस टाइप से आपका वर्क करता है। और ये आपका थ्री फिंगर वाला screenshot, और बाकी आपका वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन को दबाएंगे तो आपका screenshot आ जाता है। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। चलिए गाइज, मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।